बिहार में चल रहे हैं जमीन सर्वे को लेकर कई तरह की समस्या आ रही है। लेकिन फिर भी पूरे प्रदेश से जो कुछ बेसिक शिकायत मिलकर आ रही है। इन दिनों पूरे बिहार में समीन सर्वे का काम चल रहा है। का दावा कर रही है। लेकिन बावजूद इसके सर्वे में कई तरह की परिशानियां आ रही हैं जिससे लोग काफी परिशान नसर आ रहे हैं। जमीन सर्वे में कागज को लेकर परिशानी तो सभी को हो रही है। लेकिन पटना के ही विक्रम प्रखंड के महाश पूरा गाओं के लोगों ने जमीन सर्वे में आ रही परिशानियों को देखते हुए अपने गाओं में सर्वे कराने हिसे ही इनकार कर दिया है। और सरकार द्वारा कराय जा रहे सर्वे का बहिशकार कर दिया है। इनका कहना है कि जब तक सरकार उनकी समस्याओं का समधान नहीं कर देती है तब तक ये गाओं के कोई भी लोग सर्वे नहीं कराएंगे। न्यूजेटिन बिहार शारखंड समीन सर्वे को लेकर लगतार लोगों को चागरूप कर रहा है। तो इसमें कई बाते निकल कर सामने आई। हॉम पर लिखी भाषा समझ में नहीं आती है। सर्वे कर रहा धिकारियों की कमी होने का आरूप। ओनलाइन पेपर में गडबड़ी का आरूप। किसी का प्लॉट नमबर गलत है, किसी का खतियान गलत है। महाजपूरा गाओ जब हम पहुँचे तो अहां गाओ के कई लोग अपनी अपनी परिशानी बताने के लिए इकठा हो गये। यहां हमारी मुलकात विरंदर कुमार नाम के व्यक्ति से हुआ। इन्होंने बताए कि ब्लॉक में ना तु सीउ आते हैं ना ही कर्मशारी मिलते हैं। और जब मिलते भी हैं तो उनका रवया ठीक नहीं होता है। उपर से हर काम के लिए रिश्वत की डिमांड करते हैं। कर्मशारियों और अधिकारियों द्वारा पैस से मांगने के आरूप पर जब हमने इसी गाउं के रवेंदरनात सिंह से बात की तो उन्होंने भी बताया कि डिरेक्ट कोई पैसो की डिमांड नहीं करता है लेकिन बिना पैसो के कोई काम पुता भी नहीं है। सर्वे में जो दिक्कत आ रही है उसमें एक दिक्कत फॉर्म को लेकर भी है। महाजपूरा गाउं के रहने बाले निरंजन शर्मा ने बताया कि सर्वे के लिए कुल 22 पन्ने का फॉर्म है। हम लोग तो रोज जूज रहे हैं ब्लोक में। इस से खुब बढ़ियां उगाही किया जाता है करमचारियों के द्वरा। और सबले दोसिस में बिहार सरकार है कि करमचारी ब्लोक में है यह नहीं है। महाजबूरा गाओं के लोगों के आरूपो में कितनी सचाई है और क्या सच में गावाले जो शिकायद कर रहे हैं उसमें दम है। यह जानने के लिए हम गाओं के सरपंच सुधिर कुमार से मिले। उन्होंने रिश्वत लेने की बात से इनकार तो नहीं किया। लगे हाथ उन्होंने कर्मचारियों की कमी, भूमाप्याओं का आतंक और सरवे करह अधिकारियों की नौलेश पर ही सवाल उठा गिया। इस सरवे में सबसे जादा दिक्कत ब्लॉक में जाकर जमीन का कागच निकालने में हो रही है। लोगों की शिकायत है कि वन्शावली के लिए ब्लॉक में लंबी-लंबी लाइन लगी हुई है लेकिन अधिकारी और करमचारी उनकी सुनते नहीं है। कहते हैं बाद में आईएगा और गुप्त रूप से पैसों के डिमांड करते हैं जो पैसा देते हैं उनका काम बिना किसी परशानी के हो जाती है लेकिन जो पैसा नहीं देते हैं उनका काम नहीं हो पाता है। इसका समधान है कि पहले तो पूरे ब्लॉक में या कहिए बिहार सतरपर जो सर्वे हो रहा है तो इसके लिए सीयो और करमचारी या भूर आजस विवहार के सभी पताधिकारियों को बिहार सरकार को जिम्मेवारी देना चाहिए कि आपके जिम्मेवारी बनता है कि आप इतना दिनों में सब लोगों का परिमारजन, खतियान, जमावंदी या मौखिक बदलायन या इस्टामप बदलायन है उस समस्या का समधान करें उसके बाद समधान जब पूरा होता है उसके बाद भूमी सर्वे का डेट निकला जाए बिहार सरकार द्वारा यहीं हमें संचीव कुमार नाम के व्यक्ति मिले उसे जब हमने ये जानने की कोशिस की कि भहिशकार करने से समस्या का समधान कैसे होगा तो उन्होंने बताया कि सर्वे के आदेश दू दे दिये लेकिन सर्वे की तयारी अच्छे से नहीं की जिसकी वज़े से ये सारी दिक्कते आ रही हैं जमीन सर्वे से पहले लोगों के कागज ठीक किये जाए तैस समय में अधिकारियों को काम पूरा करने का निर्देश सारा कागज ठीक होने के बाद सर्वे का काम शुरू हो सर्वे कर रहे अधिकारियों को अच्छे से ट्रेनिंग दी जाए सर्वे को लेकर आ रही दिक्कत के कारण महाजपूरा गाउं के लोगों ने सर्वे का ही बहिश्कार कर दिया है उन्होंने जो सवाल उठाया है वो सिर्फ महाजपूरा गाउं के लोगों के सवाल नहीं है बलकि पूरे बिहार से ऐसे ही सवाल उठ रहे हैं अलाकि इन तमाम परिशानियों के बाद भी लोग समीन सर्वे के फैसले को सही मान रहे हैं महाजपुरा गाउं के लोगों ने भी सर्वे के फैसले को सही बताया लेकिन सर्वे के दौरान आ रही दिक्कतों को दूर करने के बाद सर्वे कराने की मांगी है अलगी सरकार भी कोशिस कर रही है कि लोगों को समील सर्वे में किसी तरह की दिक्तत ना हो ऐसे में देखना होगा कि इन परिशानियों को तूर करने के लिए सरकार क्या गदम उठाती है पतना से निव सेटीन बिहार शार खंड के लिए संजे कुमार की रिपोर्ट